पशुपति कुमार पारस से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। जानकारी के मुताबिक पशुपति कुमार पारस अब लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। दरअसल पशुपति कुमार पारस बीते कई दिनों से हाजीपुर से लोकसभा चुनाव लड़ने की बात कह रहे थे। वहीं इसी सीट से उनके भतीजे चिराग पासवान ने भी चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी थी। ऐसे में चाचा भतीजे के बीच टकराव की स्थिति देखने को मिल रही थी, लेकिन अब सूत्रों के अनुसार जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक पशुपति कुमार पारस चुनावी मैदान में नहीं उतरेंगे। बताया जा रहा है कि एनडीए नेताओं और परिवार के सदस्यों के साथ चर्चा करने के बाद पशुपति पारस ने चुनाव नहीं लड़ने का ऐलान किया है। दरअसल पशुपति कुमार पारस की पार्टी रालोजपा एनडीए में बनी रहेगी। पशुपति कुमार पारस ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट शेयर कर लोकसभा चुनाव में एनडीए को समर्थन देने की जानकारी दी है। वहीं पशुपति कुमार पारस ने एक बार फिर से अपने एक्स अकाउंट पर अपने नाम के साथ मोदी का परिवार लगाया है। बता दें कि पशुपति पारस ने बीते दिनों केंद्रीय कैबिनेट से इस्तीफा देने के बाद अपने एक्स अकाउंट से मोदी का परिवार हटा लिया था। पशुपति कुमार पारस ने सोशल साइट एक्स पर पोस्ट शेयर कर लिखा है, हमारी पार्टी रालोजपा एनडीए का अभिन्न अंग है। माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय श्री जी हमारे नेता हैं और उनका निर्णय हमारे लिए सर्वोपरि है एवं उनके नेतृत्व में एनडीए पूरे देश में 400 प्लस सीट जीत करके तीसरी बार रिकॉर्ड तोड़ बहुमत से एनडीए की सरकार बनेगी। दरअसल पशुपति कुमार पारस की पार्टी रालोजपा को लोकसभा में एक भी सीट नहीं मिली है। एनडीए सीट शेयरिंग के दौरान पशुपति कुमार पारस को एक भी सीट नहीं मिलने के बाद पारस ने केंद्रीय कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन अब पशुपति कुमार पारस एक्स पर पोस्ट कर साफ किया है कि वो एनडीए में ही बने रहेंगे। बता दें कि साल 2019 में लोकसभा चुनाव में लोजपा छह सीटों पर चुनाव लड़ी थी और सभी सीटों पर उनके प्रत्याशियों को जीत मिली थी। लोजपा के संस्थापक रामविलास पासवान के निधन के बाद लोजपा दो धड़ों में बट गई थी। एक धड़े का नेतृत्व पशुपति कुमार पारस करने लगे तो दूसरे धड़े का नेतृत्व चिराग पासवान के हाथों में चला गया। लोकसभा चुनाव 2024 की सीट बंटवारे में चिराग पासवान वाली लोजपा को पांच सीटें मिल गई, लेकिन पशुपति कुमार पारस को एक भी सीट नहीं मिली। हाजीपुर सीट को लेकर के बात बिगड़ गई थी। इसके बाद उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। भतीजे चिराग पासवान से मिली सियासत में मात के बाद पशुपति का राजनीतिक भविष्य वर्तमान में अधर में है। माना जा रहा था कि पशुपति पारस महागठबंधन से चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन इस गठबंधन में भी उन्हें स्थान नहीं मिल सका। आपको बता दें कि पशुपति पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी को कोई सीट नहीं मिली है। इससे स्पष्ट हो गया कि पशुपति पारस की आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव से बात नहीं बनी। एनडीए से नाराजगी के बाद पशुपति पारस को लेकर के चर्चा थी कि महागठबंधन में शामिल हो सकते हैं और आरजेडी उन्हें एडजस्ट करेगी, लेकिन यह सब कुछ स्पष्ट हो गया कि पशुपति कुमार पारस एक बार फिर से एनडीए में ही बने रहेंगे। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।